आप देख रहे हैं WLBS News चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल एकन को प्रिस करना न भूले हम लोगों को नहीं पता अब देस स्टन्न चाहता होँ जो हमारे और बाद शोफanu होता है वहत जंगलों में स्विधान में उन्कों क्या अधिकार दिए गए हैं इस तरह क्या है और क्या क्या अधिकार दिये गए गए हैं एक एसा बर्ग है हमारे देश में जो काफी लंबे अर्षए से बिसेस तोर पर नदी नालों के किनारे में निवासरत रहा है और जीवन के हर चेत्र में आगे बढ़ने के उन्हें आउसर नहीं मिलें लेकिन बे जल जंगल और जमीन का संडरक्षन करते आए और उनकी संस्कृति अलग है उनका उनकी देहन सेन अलग है उनकी बोली भासा अलग है और बहुले भाले होते हैं आज और अंधविश्वास से काफी हट तक बदूर होते हैं क्योंकि प्रकरती के वो पूजा खुआ करते हैं यह तो बाद में ऐसी इस्थिति आई कि वो कुछ अंधविश्वास की वेवस्था में फस गए लेकिन जब हमारे देश के सभ अनुच्छे 244 के तहट जो उसको ध्यान में रखते हुए पांचवी अनुच्छी विशेस तोर पर उनके लिए जो सविधार में वेवस्था की गई है जिसके तहट जो अनुच्छी जनजाती के बाहुले वाला जो छेत्र है ऐसी छेत्रों में यह वेवस्था लागू और यह राष्टपती को इसका अदिकार दिए गया है कि राष्टपती ऐसे चेत्रों को चैनित करवाए उस चेत्रों को बढ़वाए चाहे वहाँ के वनोपज हो, वहाँ के सारी की सारी विवस्था, अनुसुची जनजाती के लोग ही उसको संचालित करेंगे। ऐसी विवस्था पाचवी अनुसुची में दी गई है। जो उन अनुसुची जनजाती की छित्र में किस प्रकार की विवस्था होनी चाहिए, उनकी सलाह के वगर कोई भी कार ना तो हमारी राजिस सरकार करेगी और ना ही केंद्र सरकार करेगी। उनके सारे के सारे हक और अधिकार को शन्रक्षित करने की मकसद से ये विवस्था पा हो चुके हैं लेकिन आज भी अनुसुची जन जाती के वर्ग के लोगों को वो इस बबस्था का लाब नहीं मिल पा रहा है और आज भी उनकी जमीने हड़ती जा रही है आज भी उनके अधिकार से बंचित किया जा रहा है लेकिन जो उस छेतर में जो इन्होंने जंगलों को बचाया है जमीनों को बचाया है संस्कृति को बचाया है प्रकृति को बचाया है उसका बहुत बड़ा योगदान अनुसुची जन जाती के लोगों को है इस देश के नागरीक है सविधान ने उनके लिए इस वेवस्था की है लेकिन आज भी उन्हें इस वेवस्था का ल तरविशन है नोकरियों में, विधान सभाव में, सभी जगे, उनको शिक्षा के छेतर में, यह तो है ही, लेकिन विशेस उपन्थ इस पर्ग के लिए पाचिव अनसुची में हैं, जिसमें इनके मंत्रना परिसद होगी, उनका यानि एक प्रकार से उनका जो बाहोली छेतर है वहाँ पर सारी जो संसादन हैं, उस पर अनसुची जनजाती बर के लोगों का ही, जो है, उनका योगदान होगा, और उनी की दुकाने होगी, उनी का बाजार होगा, उनी के नियाई ब्यवस्था तक होगी, यह सारी पाचिव अनसुची में बिस्त्रत जो है, उसका बेवर जानकारी दी वकिल साहब? जब तक हमारे आदिवासी भाई बहन या इस देश के कोई भी नागरे अपने अधिकारों के प्रति जागरूप नहीं रहेगा तब तक उनके जो अधिकार है उसका हनन ऐसा ही होते रहेगा सायर के वकिल साहब सही कह रहा हूँ वकिल साहब मैं आप से कोस्चन और करना चाहू सभीदान वीरोधी बाते करते हैं सभीदान वीरोधी ने कौई अपने कार करते हैं तो हमारे OBSC भाई औरक्री वेह wastewater वेळों के लिए वर्धान के लिए विए अन्सुची जाती और जन्जाती बर्ग के लोगों के लिए तो जो बेपस्था सवेधान में है और अन्सुची जाती जन्जाती बर्ग के लोगों को काफी हद तक इसकी जानकरी है साथ ही जो OBC है जो अन्ड पिछड़ा बर्ग है अर्था जो अन्सुची जाती और जन्जाती के तरीक्त जो सामाजिक, आर्थिक, राजनितिक, सांस्रितिक छेतर में पिछड़ चुके हैं ये वो बर्ग है इसलिए इसको OBC, Other Big World Classes, अन्ड पिछड़ा बर्ग कहते हैं सविधान में इसके वैबस्था दी गई है अनुच्छे 340 के में इसमें ये वैबस्था दी गई है कि अनुसुची जाती और अनुसुची जन्जाती के अतिरिक्त जो लोग सामाजिक, आर्थिक, राजिनितिक, सांस्रितिक छेतर में पिछड़ चुके हैं ऐसे बर्गों के सर आश्टपती एक आयोग का गठन करेगा और वो आयोग उसका सर्वे करेगा और सर्वे करने के पश्चात उनको सुची बद्द करेगा उसकी सुची तयार करेगा और उसको उन बर्गों को इन सभी छेत्रों में आगे बढ़ने के लिए क्या व्यवस्था की जानी चाहिए उस उसकी सिफारिस केंद्र की सरकार को अपनी रिपोर्ट परस्तूत करेगा और केंद्र सरकार जो है इसको लगूग करेगी। इसकी सुरुबात पंटिक जबानल नेरु जो हमारे देश के प्रथम प्रधान मंत्री थे, उनके समय में इसकी सुरुबात हुई थी। उसमें बावा साहब अमेटकर हमारे भारत देश के प्रथम कानून मंत्री थे और उन्होंने जो है इस पर बल दिया था जो उन्होंने व्यवस्था की थी सभिधान में क्योंकि ये व्यवस्था सभिधान में बाद में इसलिए उन्हें करनी पड़ी कि 1932 में जब अनुसुच की थी उस समय OBC के बर्थ के लोगों के लिए भी सुची तैयार हुई थी लेकिन उस समय बावा साहब अमेटकर का द्रोध हुआ था और OBC के भाईयों ने जो है जो है उस सुची में से अपने नाम दर्ज करने से इनकार कर दिया था तो केबल दो सुचिया रह गई थी जो अनसुची जाती और जन जाती की जो सुची है वो 1932 की है तो जो काम छूट गया था वो स्वविधान बनाते समय हमारे देश के स्वतंत्र होने के बाद बावा साहब अमेटकर ने उस काम को बखो भी निभाया अनुचे 340 में उसकी वेवस्था की तो उस वेवस्था के तह जो है पहला आयोग गठित हुआ था काका कालेलकर आयोग और काका कालेलकर आयोग ने उसका सर्वे किया उनकी संख्या आई और ओवी सी के भाईयों की जैसा कि हमारे अनुची जायती के भाईयों की जो संख्या है उस समय 15% हमारे अनुची जन जाती आदिवासी भाईयों क की सअधे साथ प्रतीसाथ और ओभी जी के भाईयों की संख्या 52 प्रतीसाथ उस समय आज चुकी थी तो काका कालेल कर आयोग ने उसका सर्वे किया और उनको जो है प्रथम स्रेणी दिटी स्रेणी 33 में जो उनके आरक्षन की दवस्था उस सिफारिज जो है उन्होंने की थी लेकिन उस रिपोर्ट को लागू नहीं किया गया और चुकी बाबा साब बेट कर उस पर बल दे रहे थे लेकिन 1956 को हमारे बीच से अलवीदा हो गया उनका परिनिर्मान हो गया लेकिन तो उसके बाद में वो रिपोर्ट जो है ठंडे बस्ते में डाल दी गई उस पर कोई क कुछ OBC के भाईयों को कुछ उसकी याद आई कि काका कालल कर आयोग है उसको लागू कराना चाहिए तो कुछ मांग उठी तो जब उन्होंने मांग उठाई तो उस समय फिर जो ततकालिन जो सरकान थी हमारी केंदर की तो उन्होंने कहा कि नहीं यह रिपोर्ट पुरानी हो चुकी है इसके लिए नया सरवे कराना पड़ेगा तो उसके पश्चाद जो है उन्होंने नया जो आयोग गठीट किया मंड जुसे मंडल आयोग के नाम से जानते ही मंडल आयोग ने भी सरवे किया उन्होंने भी वही सिपारीश की कि इन लोगों को सांस्कृतिक, सामाजि आर्थिक, राजनेतिक, सभी छेतरों में आगे बढ़ने के लिए जिस प्रकार से अनसुची जाती और जनजाती के बर के लोगों के लिए जो वेबस्था है जैसे बच्चों को बच्चे सिक्षा प्राप्त करने के लिए सासन की और से सहायता, इस्टाइपन की वेबस्था उसी प्रकार से जो है OPC के बच्चों को भी सुभिधा की उसमें सिफारिस की गई थी नोकरियों के छेतर में, हर छेतर में उनके लिए आगे बढ़ने के लिए जो है मंडल कमिशन ने भी अपनी रिपोर्ट प्रसुत की थी, लेकिन दस वरसों तक उस पर भी कोई काम नहीं हुआ, लेकिन 1990 के संथिंग जब बिपी सिंग के नेतरत में जो है केंदर की सरकार्पनी उस समय फिर कुछ मांग उठी, कांशिराम साहब का भी आंदुलन उस समय चल चुका था कि मंडल आयो की रिपोर्ट लागू करो औरना कुर्सी खाली करो, तो उस समय कुछ OBC के नेताओं ने जो है उस बात को उठाया, तो उस समय जो बिपी सिंग की सरकार ने जो है प्रतिसत का रिजर्बेशन की घोष्णा की थी, लेकिन चुकि सविधान में OBC के भाईयों के लिए, OBC के नागरीकों के लिए बहुत अच्छी व्यवस्था की गई है, उनको जीवन के हर आगे बढ़ने की व्यवस्था की गई है, लेकिन चुकि वो 52 प्रतिसत हैं, लेकि मद्यप्रदेश में तो 14 प्रतिसत की जो इसको रिजर्बेशन दिया गया, तो मंडल आयोग की रिपोर्ट भी पूरी तरह से लागो नहीं हुई, साथ ही, चुकि हम मद्यप्रदेश से हैं, मद्यप्रदेश में भी इस सविधानी जो वेवस्था हैं अचे 340 के तहत जो है तो महाजन आयोग ने भी OBC का सर्वे किया था और उनके लिए जो भी ये सिफारिज की थी सरकार से, तो इस प्रकार से जो सविधान में OBC के भाईयों के लिए जो वेवस्था है, वो बिलकुल साफ सुत्री है, सविधान में उनको आगे बढ़ने के उसर हैं, लेकिन जो आ उनकी नियती में खोट होने की वज़े से उसको लागों नहीं कर पा रहे हैं, और उन पर जो क्रीमिलियर की जो वेवस्था की गई है, क्योंकि जहां OBC की बात है, जैसे हम अनुष जाती-जाती के लिए, अगर कोई उनके सविधान में वेवस्था है, उसको लाप राप्त करने के लिए उनको जाती-प्रमान-पत्र की आओ सकता होगी, लेकिन वो जो क्रीमिलियर की वेवस्था जो लागों कर दी गई है, जिसमें आई की सीमा उसमें नहीं कर दी गई है, तो उसे न तो उनका जाती-प्रमान-पत्र बन पाता है, और नहीं जो उनको जो सविधान में ही उनके लिए वेबस्ता है, ये सविधान उनके लिए बहुत ही हितकारी है, तो हमारे OBC के भाईयों को भी समझना चाहिए, जानना चाहिए, सविधान में ही उनके हक और अधिकार सुनिश्चीत है, और सविधान उनके लिए संट्रक्षन प्रदान करता है, ये वेबस्त ऌड़ी गहराईद का राष्टी पारिवालिग धंभसंगोष्टी के मधियम से समीधान जांकर्डव का अभियान ये चलाया जाता है और गाओ गाओमें जातरों कि ऐ प्रयास हमारे आधरंडिया वकिल साफ करते हैं आधियो नागले Сah覺 ध्रसक Esther Export पोस्च लोग केते हैं कि सभीधान की जड़े यह वे हमके चिपी हुई तो यह कहां तक सही है क्या इसके पीछे तथ्के हैं त्रब़े रही हमारे जानकारी के लिए हमारे दरसकों की जानकारी के लिए बता है मेली सर ये बात तो आप ही कहते हैं हाँ मैं भी बताता हूँ पर मेरी जो पाते हैं पुरी पुक्ता हो जाएं सबूत मिल्यान मुझे कुछ वोकिल साब के माध्रम से यह प्रचा रहा है जे जे सर जो आपका प्रशने बिल्कुल सही है क्योंकि जो तथाकत गौतम बुद्ध का जो धम है जिसे हम बुद्ध धम और संग जो तथाकत गौतम बुद्ध के धम में जो उनका दर्शन है जो उनका मार्ग है इसी आधार पर जो हमारे देश का सब्धान निर्मित हुआ है आप देख रहे हैं WLBS News चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेज करना ना भूले